नमस्ति दोस्तों इंस्ट्रक्शनल टेक जूगेशन चानल में आप सभी का सवाव थे आज हम लोग जीमेल में आपको जीमेल आकाउंट के उपर जाना पड़े जैसे कि हमें सबसे पहले तो हमें कमपोज मेल में जाना पड़े कमपोज मेल में जाने के बाद यह जो कमपोज मेल की विंडोय हो से हमें बढ़ा करना पड़ेगा जैसे आप दिखते हैं कि help me right इस बटन के उपर आपको क्लिक करना पड़ेगा और यहां आपको जीस तरफ प्रकार से मेसेज़ेस चाहिए जिस प्रकार से टॉपिक के उपर आपको मेसेज़ चाहिए उसको अभी यहां लिखना है तो सबसे पहले तो हम लोग लिखते हैं कि कॉण्वरेंस इन इविटेशन लेटर और यहां को क्या करना है कि इंटर बटन दबाए जैसे आप लोग इंटर बटन दबाओगी तो तुरंट विदिन सेकंद आपके सामने कॉण्वरेंस लेटर यहां को डियर आपका जिनको बेजना है उनका नाम लिखना पड़ेगा औ कुण से फिल्ट से रिलेटर है यह सब जानकारी आपको क्या करने पड़ेगी एडिट करने पड़ेगी इसके लिए हमें क्या करना है कि इंसर्ट बटन के ऊपर क्रिक करना है जैसे आप इंसर्ट बटन के ऊपर क्रिक करोगी तो आप यहां जाके डियर जैसे इस जगह पे आपको धाम बताना पड़ेगा सतीश यहाँ जाके आपको कॉन पॉरस का नेम डालना है यहाँ जाके डेट डालने है तो इस प्रकार से आप लोग हेल्प में राइट बटन का इस्तमाल करके आप लोग इस तरह से लेटर बना सकते हैं और कुछ एक्जामपल्स लिते हैं जैस करना है तो जैसे हम लोग कॉलेज कोड अफ कंड़क बताने उनका नाम आएगा और यह जगर पे आपको क्या करना है कि वह इंपॉर्मेशन्स आपके सामने रूल्स और स्टुड्डन्स जो एक्स्पेक्टिशन उनके बारे में जानकारी हम लोग आ सकते हैं तो इस तरह से ह फिर एक बार हम लोग राइट बटन के उपर क्लिक करके हम लोग जैसे आप सब जानते हैं कि नेक का वर्क रहता है और नेक वर्क को डिस्टिपूशन करने के लिए हमें बहुत बार बहुत सारे मेसिजिस या इमेर्स दिख लिए तो हम लोग देते हैं कि फैक्शन अफ में हमें नेक का जो वर्क डिस्टिपूशन है वो क्राइटर वाइस का लेटर हमारे सामने दिखाए जैसे आप देख सकते कि भी आप जहाब दान सकते हैं यह जगा पर क्राइटर वाइस किस तरह से इंपॉर्मिशन भी है यह भी दिया है और दूसरा अगर आपको बहुत स स्टोरी फॉर चेटर उची यह अगर आप टाइब करें तो आपके सामने लाइन रहे घ्रट रिलिए जो भी स्टोरी जेव आपके सामने हो थी कम समय में आपके सामने दिखा नीगया और फिर आपको क्या कर रहा है आपके बच्चो के बहुत में बीने कि ईनिला आपके अपने जीमेल आकाउंट में यह का इस्तमाल करके आप जीमेल आकाउंट को बहुत ही ज्यादा बहुत ही तरीके से यूज़ कर सकते हैं आशा करता हूँ यह वीडियो आपको बहुत पतंद आएगा धन्यवाद